जय गौ माता की, जय भारत माता की। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि माँ भगवती की कृपा से आप लोग बहुत अच्छे होंगे और माँ भगवती की कृपा आप लोगों पर सदैव बनी रहे। मैं अंशुमन शर्मा आप सबका आपके अपने चैनल ज्योतिष साधना केंद्र में स्वागत करता हूं। और आज एक बड़े सुंदर विषय को लेकर माँ भगवती का आदेश हुआ है कि अमावस्या से पहले ये विषय आप लोगों के समक्ष रखा जाए ताकि आप अद्भुत पुण्य प्राप्त कर पाएं और क्रूर दृष्टियों से पितृदोष से शांति आपको प्राप्त हो। तो दोस्तों, विषय तो आप समझ ही गए होंगे क्योंकि थंबनेल में भी कुछ जानकारी आपको दी गई है। विषय 25 सितंबर आने वाली अमावस्या को लेके है, क्योंकि मैं जानता हूं कि आप लोगों को जो पहले वीडियो में दी गई जानकारी शायद आप वो कार्य नहीं कर पाए हों और अमावस्या पर माँ भगवती का आदेश हुआ, हमारा मन भी हुआ है कि एक दिन कुछ ऐसा किया जाए कि जो 15 दिन में नहीं कर पाए वो एक दिन में हो जाए। विषय बड़ा अद्भुत होने वाला है, तो पूरी जानकारी आपके वीडियो के अंत तक बने रहने पर ही आपको प्राप्त होगी। और अब आगे बढ़ने से पहले इसमें आज बहुत सी कुछ ऐसी विशेष चीज़ें हैं कि ऐसा अमावस्या पर क्या करें, वृक्ष किस तरह के लगाएं, कैसा भोजन करवाएं, कैसा अपना मन रखें, तो अद्भुत विषय है। आइए आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा निवेदन, यदि आप हमारे इस वीडियो क्लिप को सोशल मीडिया के किसी भी माध्यम से देख रहे हैं, किसी भी प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं, तो पूरी जानकारी आपको आपके चैनल ज्योतिष साधना केंद्र यूट्यूब पर ही प्राप्त होगी। नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और सभी से पुराने नए सभी से निवेदन है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट में जानकारी दें आपको वीडियो कैसी लगी है। आइए विषय पर आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, कुछ जानकारियाँ आपको पिछले वीडियो के माध्यम से देने का प्रयास किया गया था, पर मैं जानता हूं कि आप लोग बहुत व्यस्त हैं, हो सकता है कि आप लोगों ने वो उपाय ना किए हों। तो अमावस्या के दिन ऐसा क्या करें कि जिससे आपको जो 15 दिन में नहीं कर पाए वो आप अमावस्या भी कर पाएँ और उसका आपको अद्भुत पुण्य प्राप्त हो पाए। आज हम कुछ वृक्षों की बात करने वाले हैं कि अमावस्या पर, ये तो वैसे श्राद्ध को लेके, परंतु किसी भी अमावस्या पर किस तरह के वृक्षों को हमें लगाना चाहिए और उससे हमें किस तरह का अद्भुत फल प्राप्त होता रहे वो भी आपको बताएंगे। कैसा भोजन करना चाहिए, किस तरह का भोजन ब्राह्मण को कराना चाहिए, ये सभी जानकारियां आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलेंगी। जैसा कि आप जानते हैं, 72 प्रकार के कुंडली में पितृदोष होते हैं। कुछ प्रसन्न लगन से और कुछ अन्य जानकारियों से हमें प्राप्त हो जाते हैं कि हमारे पूर्वज को की आत्मा जो है कहीं ना कहीं किसी ना किसी कारण से भटक रही है और वो कहीं ना कहीं दोस्तों हमारे जीवन में भी दुविधाएं बढ़ जाती हैं क्योंकि हम उनकी पीढ़ी से हैं।
अब हमारे पूर्वज यदि परेशान है तो कहीं ना कहीं उस एनर्जी का हमारे जीवन पर ज़रूर असर पड़ेगा। तो ये ज़रूरी होता है कि हमारे पितर प्रसन्न रहने चाहिए, पूर्वज प्रसन्न रहने चाहिए, क्योंकि उनसे ही हमें पॉजिटिविटी की एनर्जी प्राप्त होती है। और ये सब ईश्वर की कृपा से होता है, ईश्वर की इच्छा से होता है, ताकि हम धर्म के मार्ग पर सदैव बने रहें। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं हम लोग किस तरह का भोजन, सात्विक भोजन हमें अमावस्या पर स्वयं करना चाहिए और ब्राह्मण को विशेषकर पेठे का भोजन जो है, या तो सब्जी में या फिर हम लोग मिष्ठान में भी ब्राह्मण को पेठे का भोजन करवा सकते हैं। सब्जी में, सामग्री में पेठा मिक्स करके। दूसरा हमारा रहने वाला दोस्तों आंवला। आंवले का सेवन भी बड़ा ही अद्भुत रहता है। माँ भगवती के आंसुओं से इसकी उत्पत्ति हुई है और इसमें जल में डाल के इससे स्नान करने का भी अद्भुत महत्व है, खाने का भी अद्भुत महत्व है। ऐसा शास्त्रों में वर्णित है दोस्तों कि यदि 10 साल तक प्रतिदिन आंवले का सेवन किया जाए तो इंसान को दिव्य शक्ति प्राप्त हो जाती है, उसकी जिह्वा पर सरस्वती निवास करने लग जाती है। जो भी वो मुख से बोलता है वही सत्य होता है, ऐसा शास्त्रों में वर्णित है। तो आंवले का प्रतिदिन सेवन जरूर करो और खासकर अमावस्या, श्राद्ध, नवरात्रों में जरूर सेवन करिएगा। ब्राह्मण को भी स्वयं भी आप इसका प्रयोग, और विशेषकर अगर इस दिन किसी छोटी सी कन्या देवी को ये भोजन करवाया जाए तो और भी अद्भुत हो जाता है। माँ भगवती की भी साक्षात कृपा प्राप्त होती है और विष्णु भगवान का तो ये दिन शास्त्रों में विशेष महत्व के साथ वर्णित है। अब हम बात करने वाले हैं जरूरतमंदों के आप इस तरह की सामग्री भेंट कर सकते हैं। आज हम बात करने वाले अब वृक्षों के ऊपर कि इस दिन किस तरह के वृक्ष लगाए जाएं। दोस्तों, वैसे तो शास्त्रों में बड़ा अच्छा वर्णन है त्रिवेणी का, परंतु रविवार तिथि होने की वजह से वैसा मैंने ऐसा कहीं लिखा हुआ तो नहीं देखा है कि रविवार के दिन पीपल की पूजा नहीं करनी चाहिए या पीपल का वृक्ष नहीं लगाना चाहिए। प्रभु जैसी हमारी धारणाएं चली हुई हैं हमें उनको मानना भी चाहिए, तो कोई ना कोई तो कारण ऐसा होगा। तो और ऐसा कौन सा वृक्ष लगाएं? त्रिवेणी बहुत अद्भुत वृक्ष है, और ऐसा कौन सा वृक्ष लगाएं? तो सबसे अद्भुत वृक्ष रहते हैं फलदार छायादार वृक्ष। फलदारों में वृक्ष दोस्तों सबसे पहला आंवला, जो कि आसानी से किसी भी नर्सरी से प्राप्त हो जाता है। इस दिन लगाइएगा, अद्भुत फल पाइएगा। दूसरा वृक्ष रहने वाला है बेल पत्थर का। बेल पत्थर का वृक्ष जो है बड़ा अद्भुत है। भगवान शिव साक्षात निवास करते हैं, आंवले में माँ लक्ष्मी निवास करते हैं, माँ दुर्गा निवास करते हैं। तो बेल पत्थर में कि बेल पत्थर की जड़ों में भी माँ लक्ष्मी निवास करती है। तो धन को पाने वालों के लिए तो बड़ा अच्छा उपाय है।
किसी पार्क में या किसी मंदिर में आप जो है बेलपत्र का वृक्ष जरूर लगाएं। एक दिन पहले लेके आए, निवेदन के साथ, प्रार्थना के साथ कि प्रभु आप मुझ पर असीम कृपा बनाए रखिएगा, मैं इस प्रकृति में जो आपने मुझे प्रदान की है उसमें आपको स्थान देने का प्रयास कर रहा हूँ। आप स्थान ग्रहण करिएगा और मुझ पर अपनी दया दृष्टि सदैव बना के रखिएगा। तो एक वृक्ष और है, वो है दोस्तों नीम का वृक्ष। वैसे तो बहुत से ऐसे वृक्ष हैं, आप नींबू का वृक्ष भी लगा सकते हैं, आप केले का वृक्ष भी लगा सकते हैं अगर वीरवार न हो तो। नीम का जो वृक्ष होता है ये बड़ा अद्भुत होता है। त्रिवेणी के साथ मिलकर तो ये बड़ा अच्छा संगम बनाता ही है, परंतु अकेले में भी जो है बड़ा विशेष होता है। तो आप इस वृक्ष को भी किसी ऐसे स्थान पर जहां पर इन वृक्षों की किसी भी प्रकार से आने वाले भविष्य में कटिंग ना हो, इनको काटा न जाए, ऐसे स्थान पर लगाइएगा तो अद्भुत पुण्य आपको इसका प्राप्त होने जाना, अद्भुत पुण्य प्राप्त होगा आपको। आप अपने जीवन में खुद महसूस करेंगे। और यदि आप प्रतिदिन लगाते हैं तो ये और भी अद्भुत है, परंतु ऐसा संभव नहीं है क्योंकि बहुत सी ऐसी जिम्मेवारी हमारे जीवन में हमारे साथ चलती हैं कि जिनमें बनकर हम इस तरह के कार्य को प्रतिदिन नहीं कर सकते हैं। तो विशेष स्थिति पर, अमावस्या, पूर्णिमा पर आप इन उपायों को कर सकते हैं। तो इनका अद्भुत पुण्य प्राप्त होने वाला है निवेदन के साथ। और दोस्तों प्रकृति के लिए भी बहुत अच्छा है। अभी आपने कोरोना काल में देखा ना, ऑक्सीजन की कितनी जद्दोजहद हुई है, तो दोनों ही बेनिफिट होने वाले। एक तो हमें ग्रहों से, क्रूर दृष्टियों से मुक्ति मिलने वाली है इन उपायों से। दूसरा क्या है कि हमारी प्रकृति सुंदर होने वाली है। प्रकृति सुंदर होगी तो हमें सांस अच्छे से आएगी, हमारे फेफड़े अच्छे से काम करेंगे और कभी भविष्य हमें, भविष्य में हमें इस प्रकार की समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ेगा जो कोरोना काल में हम लोगों ने की है। और दोस्तों यदि आप लोगों ने पितरों के स्थान को बनवाया हुआ है तो एक और अद्भुत उपाय बताने का मन है कि आप, अ, जमुना में या गंगा में स्नान करिएगा अमावस्या के दिन सुबह सुबह प्रातःकाल जल्दी उठिएगा, स्नान करके घर से स्नान करके जाइएगा। ध्यान रखिएगा, कभी भी किसी धार्मिक स्थान पर स्नान करने जाना है तो पहले आप अपने घर पर स्नान करिएगा, अपना मैल उतारिएगा और फिर आप जो है शुद्ध होकर ही गंगा में, जमुना में स्नान करिएगा। कुछ लोग ऐसी गलती कर बैठते हैं कि गंगा में जाकर साबुन से या मैल उतारने का प्रयास करते हैं, बड़ा गलत है। तो घर से स्नान करके जाइएगा, फिर जमुना में या गंगा में स्नान करिएगा और वहां से जो है जल लेके आइएगा अपने पितृ स्थानों को, जहां पर पितरों के स्थान बने हुए हैं वहां पर जाकर जल से स्नान करवाइएगा, घी का दीपक लगाइएगा और प्रार्थना कीजिएगा प्रसाद के साथ। बड़ा अद्भुत प्रयोग रहेगा।
और आपको इसका अद्भुत पुण्य प्राप्त होने वाला। आप हर अमावस्या को भी कर सकते हैं। यदि आप पितृ दोष से ज़्यादा ही पीड़ित हैं तो आप हर अमावस्या पर कर सकते हैं। अब जिनके स्थान नहीं बने हुए पितरों के, तो वो क्या करें भाई, आप भी स्नान कर सकते हैं और वहाँ से जल लेके आके आप अपने धार्मिक स्थान पर, जहाँ पर आपके देवता अपने पितरों को स्थान दिया हुआ या घर में जहाँ आप उनकी जागृति को महसूस करते हैं, आप जोत जलाते हैं, तो वहाँ पर आप, क्योंकि मन से सब कुछ है, मन चंगा तो घर में गंगा, तो मन चंगा जहाँ पर आपका हो जाता है, मन को जहाँ अच्छा लगता है कि मेरे पितृ स्थान, पितृ देवता यहाँ निवास करते हैं, तो वहाँ पर आप उस जल से छींटा देकर अपने पितरों की जो है जोत लगाइएगा, प्रार्थना कीजिएगा और अद्भुत पुण्य प्राप्त कीजिएगा। तो दोस्तों इसके साथ में आप इस दिन कुत्तों को भोजन जरूर करवाइएगा, गाय को भोजन जरूर करवाइएगा और कौवों को भोजन करवाना तो ये हमारी प्रथाओं में विशेष महत्व देता आया है, परंतु सदैव ही उनके प्रति अच्छा भाव रखिएगा। केवल अमावस्या के दिन उनसे प्यार मत कीजिएगा, कौवों से, सभी जीव जंतुओं से हमेशा ही ऐसे प्यार बनाए रखिएगा। आज के लिए इतना ही, फिर किसी नए विषय पर लेकर आप लोगों के समक्ष आएंगे। तो यदि आप किसी भी जानकारी को लेना चाहते हैं तो आप free of cost WhatsApp number पर आप अपनी जानकारी दे सकते हैं कि आप क्या जानकारी लेना चाह-, चाहते हैं, डेट ऑफ बर्थ डाल सकते हैं। हो सकता है कि आपको आपके प्रश्नों का उत्तर मिलने में थोड़ी देरी हो सकती है, क्योंकि जीवन थोड़ा सा बिजी है, बहुत से लोग समस्याओं से घिरे हुए मिलते हैं, तो समस्याओं को निपटाने में थोड़ा समय लगता है। तो जैसे हमें समय प्राप्त होगा फिर आपसे आपकी जानकारी का उत्तर लेकर आपके समक्ष आएंगे। खुश रहिएगा, आबाद रहिएगा और परमात्मा की शरण में रहिएगा। सबका भला सोचिएगा, सबका भला करिएगा और जीव जंतुओं से हमेशा प्यार कीजिएगा। जय गौ माता की।